हेलो फ्रेंड्स स्वागत करता हूँ आप सब का टैक शाला गुरू के आज की अपिसोड में फ्रेंड्स आज हम डिस्कुस करेंगे कैसे आप किसी भी स्मार्टफोन में किसी भी एंड़ोड डिवाइस में इंस्टॉल करेंगे गूगल एसिस्टेंट एप को चली शुरू करते हैं सबसे पहले हमें क्या करना है हमें गूगल प्ले सर्विसिस को अपडेट करना है Google Play Services आपको Play Store में नहीं मिलेंगी इसके लिए आपको Google Play Services को सर्च करना है और आपको Beta Program में Sign In करना है Sign In करके आप उसको Download कर सकते हो आप इसे Download कर सकते हो यहाँ नीचे दिये के Link के ओपर क्लिक करके लिंक के ओपर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर एक इंस्टॉल का उप्शन दिखाई देगा, आप यहां से Google Play Services को इंस्टॉल कर लीजे सेकंड सेप है आपको Languages and Input में जाके जो भी आपकी language preference है, बहां पर प्रानी जो भी existing आप में इंस्टॉल Languages से उनको रिमूव करना है और बहां पर English US को सेट करना है, लेंगिज को सेट करने के बाद तीसरा step जो आपको फॉलो करना है वो है Google App को इंस्टॉल करना, आप प्ले स्टॉर में जाके Google App को इंस्टॉल कर सकते हो, अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो इसको इंस्टॉल होने के बाद आप माई एप में चाहिए, माई एप में जाके Google App में चाहिए, Google App में जाके आप स्टॉरेज पे क्लिक करोगे तो आप बहां पे दो आप्शन पाएंगे, cache memory, clear cache, clear all data, अब दोनों को clear कर दीजे, cache memory को भी डिलीट कर दीजे, और clear all data को भी डिलीट क अब है अब फॉर स्टेब है, आप Google App को लांच करिए, लांच करने के बाद आपको settings में जाके सेट करना है search language, search language को select करिये, आप English US में इसके वाद आप voice settings में जाके ok google settings में अपनी voice को record कर सकते हैं अपनी commands को activate करने के लिए आप अपनी ok google voice को pre record कर सकते हो तो चली friends google assistant यहाँ पर ready हो चुका है google assistant का use कर सकते हो आप अपने home devices को control करने के लिए google assistant आपके लिए news लेके आएगा home control settings में जाके आप अपने devices add कर सकते हो जिनको आप अपनी voice command से control कर सकते हैं साथ ही साथ आप news settings में जाके अपने news channels आप trusted news channels में settings में आप यहाँ पर add कर सकते हो और आपको daily news यह broadcast करेगा तो friends इन steps को follow करके आप google assistant को अपने smartphone में install कर सकते हो किसी भी android device में android marshmallow में nugget में आप इंस्टॉल कर सकते हो friends अगले episode में मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे google assistant को use करोगे इसके features को कैसी उस करोगे और उससे क्या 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 काम करवा सकते हो तो चली friends आज के लिए बस इतना ही जासे आप वीडियो से अपडेट रहने के लिए मेरे इस चैनल को subscribe करिए तब तक के लिए मिलते हैं अगले episode में जैहिंग आपका दिन शुब हो आपका दिन शुब हो